नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हो हमारा YouTube channel Jatendra machinery company, जिसमें हम आपके लिए लाते रहते हैं नए नए बिजनेस आइडियाज़। तो दोस्तों, आज का जो बिज़नेस आइडिया है ये बहुत ही यूनिक और profitable business idea है। काफ़ी कम लोगों ने इसको लगाया हुआ है और जिन्होंने लगाया है वो अच्छा मुनाफा कमा रहे हैं। तो ये बिज़नेस आप अपने घर से भी कम इन्वेस्टमेंट में शुरू कर सकते हैं, ज़्यादा आपको इन्वेस्टमेंट भी नहीं चाहिए। और अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट लगाना भी चाहते हैं तो वो आपका पैसा जल्द ही आपको रिटर्न हो जाएगा, क्योंकि इसमें मुनाफा ही इतना ज़्यादा है। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ये बिज़नेस कैसे शुरू होता है, क्या क्या इनमें इन्वेस्टमेंट लगता है, क्या इसमें आपके लाइसेंस वगैरह लगते हैं, अगर लगते भी हैं तो कौन, अगर नहीं लगते तो क्यों नहीं लगते। तो सारा हम आपको इसके बारे में बताएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे दिए गए रेड कलर के बटन को आप सब्सक्राइब कर सकते हो, ताकि नए नए बिजनेस आइडियाज़ आपके पास हम भेज सकें। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। धन्यवाद।
दोस्तों, आपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबा दें, क्योंकि हम लाते रहते हैं नए नए बिजनेस आइडियाज़ और नई नई जानकारी केवल आपके लिए।
तो दोस्तों, आज का जो हमारा बिजनेस आइडिया है वो है notebooks रजिस्टर manufacturing business के बारे में। आपने देखा होगा मार्केट में नोटबुक्स, डायरीज, रजिस्टर ऐसे कि काफ़ी आपको मार्केट में मिल जाएंगी। आज जो हमारा बिजनेस आइडिया हम देखेंगे ये है नोटबुक्स बनाने के बिज़नेस के बारे में। तो सबसे पहले जानेंगे कि इसका रॉ मटेरियल क्या है, क्या इसमें आपका चीज़ें लगती हैं बनाने के लिए, क्या लेबर लगती है और इसमें क्या इन्वेस्टमेंट है। तो सबसे पहले जैसे आप notebook देख रहे हो, इसमें सबसे पहले आपका लगता है Title, फ्रंट पेज जो है आपका, ये आपका Title है। उसके अंदर आते हैं आपका ये पेपर है। ये दो मटेरियल होते हैं, एक इंडेक्स पेपर और एक आपका जिस पे आप राइट करते हो। तो ये दो पेपर आपके यूज़ होते हैं अंदर वाली साइड, और फ्रंट पे आपका यूज़ होता है Title. जो इंडेक्स है ये आपका ऑप्शनल है, ये आप लगा भी सकते हो, नहीं भी लगा सकते, ये आप पे है। मेनली इसमें जो हम रॉ मटेरियल काउंट करते हैं, एक तो फ्रंट Title जिसमें आपका नाम सारा कुछ लिखा होता है, और सेकंड थिंग इसमें आता है अंदर वाला पेपर जिसमें आपका अंदर आप कुछ भी लिखते हो। तो ये इसको बनाने के लिए सबसे पहले आप देखोगे कि इधर पिन लगा हुआ है, इन दोनों को आपस में जोड़ के सबसे पहले स्टिचिंग होता है। स्टिचिंग के बाद आपका बैक स्क्वायर होता है, इसको पीछे से स्क्वायर करने का। उसके बाद एंड में कटिंग होता है। तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि रॉ मटेरियल इसका किस टाइप में आता है, किस शेप में आता है और इससे आप कैसे notebook बनाते हैं। तो दोस्तों, ये देखा जो आपको मैंने अभी कॉपी दिखाया था, ये उसी का ये पेपर है। ये आप देख सकते हो, ये चार कॉपी का पेपर होता है, एक, दो, तीन और चार। इसको कट करके पहले आपने दो हिस्से में डिवाइड करना। इसको सेंटर से कट करते हैं इधर से, ये आपका दो हिस्से में डिवाइड हो गया। तो दो हिस्से में डिवाइड होने के बाद फिर आपका आगे का प्रोसेस शुरू होता है। ऐसे ही आपका Title पेज आता है। जो Title पेज आप देख सकते हो ये भी आपका ऐसे का ही आता है। इसमें भी आप दो हिस्से में डिवाइड करके इसको, तो फिर आपका इसको एंड में फोल्ड करके ऐसे इसको अंदर से ऐसे फोल्ड करके आपका इधर से स्टिच होता है। दोनों चीज़ स्टिच होने के बाद आपका इधर से वेस्ट पेपर कट होता है। वेस्ट पेपर कट होने के बाद आपका सेंटर से कट होकर दो notebook तैयार होता है। तो बेसिकली आपको रफली प्रोसेस बता दिया कि ऐसे notebook तैयार होता है। तो इसमें सबसे पहले आप देख सकते हैं, जैसे हमारे पास कई सैंपल तैयार हैं। जैसे ये notebook है, सबसे पहले पेपर और Title जो है, ये पेपर और जो बाहर वाला Title है, इसको सेंटर में पिन लगा हुआ है। सेंटर में पिन लगा है, ये सारा आप देख सकते हो। पिन लगने के बाद इसको फोल्ड करके यहाँ से पूरा बैक स्क्वायर हुआ हुआ। अब ये दो notebook है, इनको यहाँ से वेस्ट पेपर कटिंग होगा, ऊपर नीचे साइड से यहाँ से कट होगा, तो आपकी दो notebook तैयार होगी। तो ये है इसका मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस notebook तैयार करने के लिए। अब हम जानते हैं इसमें क्या क्या मशीनरी रिक्वायर्ड होता है। सबसे पहले तो आपका इन दोनों को आपस में जोड़ने के लिए पिनिंग मशीन लगता है। ये जो पिन करता है ये स्टिचिंग मशीन लगता है। स्टिचिंग के बाद आपका सेकंड प्रोसेस आता है बैक स्क्वायर करने का, जिसमें आपका copy फोल्ड होके पीछे से पूरा स्क्वायर शेप आता है, जैसे कि जिसमें copy दिखने को अच्छी लगती है और सेल भी ईजिली हो जाती है। और थर्ड मशीन इसमें आता है आपका पेपर कटिंग। पेपर कटिंग ने यहाँ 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 से कट करके आपका दो copy को तैयार करके फिनिशिंग देके फाइनल काम उसका होता है। फाइनल करने के बाद दो copy आपका तैयार हो गया, उसको आपको पैक करना है, लैमिनेशन वाला रैपिंग करना है, तो उसके लिए आपका आता है श्रिंक पैकिंग मशीन। वो ऑप्शनल होता है, वो आप ले भी सकते हो नहीं भी ले सकते हो, वो आपकी मर्जी है। मेन जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस आता है वो तीन मशीनों का ही आता है, stitching, squaring and then cutting. तो इन तीनों मशीनों से आपका notebook फाइनली तैयार हो जाता है। तो इसमें आप कोई भी साइज़ का notebook बना सकते हो, ए फोर का हो, जैसे ये लॉन्ग रजिस्टर है ए फोर का, ये सिंगल लाइन है अंदर, जैसे कि भी आपको लाइनिंग चाहिए हो, ए फोर हो, शॉर्ट रजिस्टर हो, डायरी हो, कुछ भी हो, सभी के लिए ये बेसिक मशीन्स है। तो ये आपकी लगेंगी ही लगेंगी। तो इसके अलावा आप कोई भी डायरी बनाना है, नोटपैड बनाना है, कुछ भी इनमें बना सकते हैं। तो चलिए अब देखते हैं कि इनमें आपका मशीन्स कैसे वर्क करती हैं, कैसे कैसे आपने उसमें काम करना है और इसमें आपको कितनी लेबर चाहिए होगी। तो चलिए अभी वीडियो देखते हैं।
दोस्तों, वीडियो में जो आप मशीन देख रहे हो ये फुली ऑटोमेटिक मशीन है। इसमें आप सभी टाइप का बड़ा छोटा notebook रजिस्टर बना सकते हो। ऐसे कि आपको मैनुअल मशीन चाहिए तो मैनुअल में भी आप काम शुरू कर सकते हो, जो कि आपका कम बजट में भी शुरू हो जाता है। तो आज मशीन्स के बारे में डिस्कस करेंगे, कैसे कैसे मशीन्स वर्क करती है, क्या क्या उनका प्रोडक्शन कैपेसिटी होता है और क्या उनमें प्रॉफिट मार्जिन होता है।
तो दोस्तों notebooks को तैयार करने के बाद काम आता है उसको पैक करने का। तो उसके लिए इस्तेमाल होती है notebook श्रिंक पैकिंग मशीन। इसमें आपने पाँच पाँच छः छः notebook का सेट बना के ऊपर लैमिनेशन चढ़ा के रख देना है और इसने ऑटोमेटिकली श्रिंक करके आपके notebook को रैप कर देना है। जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं, आपने notebook को उसके बीच में लैमिनेशन चढ़ा के रखना है और इसने ऑटोमेटिकली आपको श्रिंक रैप करते जाना है। तो जिस वजह से आपका notebook का कभी मॉइस्चर नहीं आता और notebook को जितने मर्जी देर आप स्टॉक में रख सकते हो। तो इसका वीडियो आप देख सकते हो कितना आसान काम है ये भी। तो दोस्तों ये था प्रोसेस notebook manufacturing करने का। आपने देखा कितनी आसानी से आप notebooks बना सकते हो। दोस्तों ये जो सेटअप आपने देखा अभी चार मशीनों का जो सेट था, ये आपको तकरीबन छः साढ़े छः लाख के अंदर मिल जाता है, जिसमें आप सारी मशीनें ले सकते हैं, साथ में रॉ मटेरियल भी ले सकते हैं और अपना काम आसानी से कहीं भी शुरू कर सकते हैं। ये सारा प्लांट आपका सिंगल फेस लाइट में भी चल जाता है और आपका ऑटोमेटिक मतलब लेना हो तो वो भी आपको मिल जाता है। तो हमारे पास मैनुअल से लेके ऑटोमेटिक तक कम से कम सात मॉडल अवेलेबल हैं notebook के। तो आपको जैसे का भी रिक्वायरमेंट हो आप वैसे क्या हमें इन नंबर पे कांटेक्ट करके बात कर सकते हो। तो दोस्तों ये था आज की वीडियो में। अगली वीडियो में हम आपको इसके प्रॉफिट मार्जिन के बारे में भी बताएंगे। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगली वीडियो देखने के लिए हमारी वीडियोस को लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।